Good morning students, Singhal academy by Usha Singhal में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे बसंत के पाठ छः paar Nazar ke, जिसके लेखक हैं जयंत विष्णु नार्लीकर। वह एक सुरंगनुमा रास्ता था। आम आदमी के लिए इस रास्ते से होते हुए जाने की मनाही थी, लेकिन छोटू ने एक दिन अपने पापा का सिक्योरिटी पास लिया और जा पहुंचा सुरंग में। फिर क्या हुआ? छोटू कितनी बार कहा है तुमसे कि उस तरफ मत जाया करो, फिर पापा क्यों जाते हैं उस तरफ रोज रोज? पापा को तो काम पर जाना होता है। रोजाना यही वार्तालाप हुआ करता था छोटी की छोटू की माँ और छोटू के बीच। उस तरफ एक सुरंगनुमा रास्ता था और छोटू के पापा इसी सुरंग से होते हुए काम पर जाया करते थे। बच्चों, इसमें बताया गया है कि एक सुरंगनुमा रास्ता था जिसमें से सभी लोगों को जाने की मनाही थी। केवल जिन लोगों के पास वह सिक्योरिटी पास होता था तो वह वे लोग ही उस रास्ते से जा सकते थे। तो लेकिन वो छोटा बच्चा है, जहाँ छोटे बच्चे को जाने के लिए मना करो तो वे बच्चे मानते नहीं हैं और वह अपनी मम्मी से कहता है तो पापा भी तो जाते हैं तो मैं क्यों नहीं जा सकता? तो वो उसकी मम्मी समझाती हैं कि बेटा पापा को तो काम पे जाना होता है, आप थोड़ी वहाँ पर काम करते हो, तो इसलिए पापा को जाना होता है, है ना। तो पापा इसी रास्ते से रोज काम पर जाते थे। आम आदमी के लिए इस रास्ते से जाने की मनाही थी। चंद चुनिंदा चुनिंदा लोग ही इस सुरंगनुमा रास्ते का इस्तेमाल कर सकते थे और छोटू के पापा इन्हीं चुनिंदा चुनिंदा लोगों में से एक थे। यानी जो केवल कुछ लोग थे जिनके पास वो पास था, केवल उन्हीं को इसकी परमिशन थी कि वे लोग ही इस सुरंगनुमा रास्ते का प्रयोग कर सकते हैं। और छोटू के पापा भी उन्हीं वीआईपीज में से एक थे कि जो उस रास्ते से जा सकते थे। आज छुट्टी थी और छोटू के पापा घर पर ही आराम फरमा रहे थे। नजर बचाकर चोरी छिपे छोटू ने पापा का सिक्योरिटी पास हत्या ही लिया और चल दिया सुरंग की तरफ। अब क्या करता है, पापा तो घर पे आराम कर रहे थे। छोटू ने नजर बचाई और सिक्योरिटी पास लिया और वो सुरंग की तरफ चला गया। वैसे तो उनकी पूरी कॉलोनी ही जमीन के नीचे बसी थी। यह जो सुरंगनुमा रास्ता था, अंदर दिए जल रहे थे और प्रवेश करने से पहले एक बंद दरवाजे का सामना करना पड़ता था। दरवाजे में एक खांचा बना हुआ था। छोटू ने खांचे में कार्ड डाला, तुरंत दरवाजा खुल गया।
छोटू ने सुरंग में प्रवेश किया। अंदर वाले खांचे में सिक्योरिटी पास आ पहुंचा, उसे उठा लिया। कार्ड उठाते ही दरवाजा बंद हुआ। छोटू ने चारों तरफ नजर दौड़ाई। सुरंगनुमा वह रास्ता ऊपर की तरफ जाता था, यानी जमीन के ऊपर का सफर कर आने का मौका मिल गया था। अब छोटू ने क्या किया, छोटू वहां गया उस पास को लेकर और वह उस सुरंगनुमा सुरंगनुमा जो रास्ता था उसकी तरफ चला गया। वहां पर अंदर की तरफ दिए जल रहे थे और जो पास था उसमें एक स्ट्रक्चर बना हुआ था, वो उस पास को उसमें डालना होता था और जब उस पास को उसमें डालते थे तो वो रास्ता खुल जाता था, दरवाज़ा खुल जाता था और जब उस पास को उठाते थे तो वो दरवाज़ा बंद हो जाता था। छोटू ने भी ऐसा ही किया और फिर उसने देखा कि यह रास्ता तो ऊपर की तरफ जा रहा है, मगर कहाँ? मौका हाथ लगते ही फिसल गया। सुरंग में जगह जगह लगाए निरीक्षक यंत्रों की जानकारी छोटू को नहीं थी, मगर छोटू के प्रवेश करते ही पहले निरीक्षक यंत्र में संदेहास्पद स्थिति दर्शाने वाली हरकत हुई। इतने छोटे कद का व्यक्ति सुरंग में कैसे आया? दूसरे निरीक्षक यंत्र ने तुरंत छोटू की तस्वीर खींच ली। किसी एक नियंत्रण केंद्र में इस तस्वीर की जांच की गई और खतरे की सूचना दी गई। अब क्या होता है, जैसे ही वह गया सुरंग में अंदर चला तो गया, गेट भी खुल गया, गेट बंद भी हो गया, लेकिन क्योंकि जो वहाँ पर अंदर यंत्र लगे हुए थे उसे उनकी जानकारी बिल्कुल भी नहीं थी और पहले ही निरीक्षक यंत्र ने उसके ऊपर यह हरकत की कि इतना छोटा आदमी कैसे आ गया सुरंग में, और उसने उसकी तुरंत पिक खींच ली और तुरंत इस पिक को आगे भेज दिया ताकि आगे के लोग इसकी, आगे के यंत्र उसकी जांच कर सकें कि यह व्यक्ति सही है या नहीं। तुरंत ही उसकी जांच की गई और खतरे की सूचना दे दी गई कि कुछ गड़बड़ है। इन सारी गतिविधियों से अनजान छोटू को आगे बढ़ रहा था, तभी जाने कहाँ से सिपाही दौड़े चले आए, छोटू को पकड़कर वापस घर छोड़ आए। घर पर माँ छोटू का इंतजार कर रही थी। बस छोट अब छोटू की खैरियत न थी। छोटू के पापा ना होते तो छोटू का बचना मुश्किल था। अब सारी गतिविधियां जो वहाँ पर चल रही थी, यानी नियंत्रण कक्ष में जो गतिविधियां चल रही थी, उन सब से छोटू अनजान था।
और तुरंत ही वहाँ पर सिपाही आए और उसे पकड़ कर ले गए और घर पर छोड़ाए, क्योंकि वे सब जानते थे कि यह यहाँ पर छोटू के पापा काम करते हैं, तो वे उसका घर भी जानते थे और इसलिए वो उसे घर पर छोड़ आए। अब मम्मी उसका इंतज़ार कर रही थी और अगर वह उसके पापा वहाँ पर काम ना कर रहे होते तो आज छोटू का बचना बहुत मुश्किल था। छोड़ो भी, मैं इसे समझा दूंगा सब, फिर सब ऐसी गलती कभी नहीं करेगा, फिर वह ऐसी गलती कभी नहीं करेगा। पापा ने छोटू को बचा लिया। बोले, छोटू, मैं जहाँ काम करता हूँ ना, वह क्षेत्र जमीन के ऊपर है, आम आदमी वहाँ नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ के माहौल में जी ही नहीं सकता। तो फिर आप कैसे जाते हैं वहाँ? छोटू का सवाल लाजमी था। अब पापा ने उसको पकड़ा और एक तरफ बचा लिया और उसको समझाने लगे कि बेटा, मैं जहाँ काम करता हूँ वो ज़मीन के ऊपर का इलाका है और वहाँ आम आदमी नहीं जा सकता। क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि उस माहौल में वो जी नहीं सकता, तो वो जाएगा कैसे? तो बच्चा पूछता है, तो फिर पापा आप कैसे जाते हैं वहाँ पर? क्योंकि ये सवाल तो फिर मन में आएगा ही कि अगर हम कह रहे हैं कि वहाँ आदमी जी नहीं सकता तो बच्चा पूछेगा ही, बच्चा क्या हम भी पूछेंगे, सभी बड़े भी पूछेंगे कि फिर आप कैसे जाते? मैं वहाँ एक ख़ास किस्म का स्पेस सूट सूट पहन कर जाता हूँ। इस स्पेस सूट से मुझे ऑक्सीजन मिलता है जिससे मैं सांस ले सकता हूँ। फिर वो बताते हैं कि मैं एक स्पेस सूट पहनता हूँ तब जाता हूँ और इसी स्पेस सूट के कारण मुझे ऑक्सीजन मिलती है, जिसके कारण मैं सांस ले सकता हूँ। हमें सांस के लिए ऑक्सीजन बहुत आवश्यक है। अगर हमें ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो हम मर भी सकते हैं। इसी स्पेस सूट की वजह से बाहर की ठंड से मैं अपने आप को बचा सकता हूँ। खास किस्म के जूतों की वजह से ज़मीन के ऊपर मेरा चलना मुमकिन होता है। ज़मीन के ऊपर चलने फिरने के लिए हमें एक विशेष प्रकार का प्रशिक्षण दिया जाता है। फिर आगे वो बताते हैं, छोटू को समझाते हुए कहते हैं कि बेटा, एक तो स्पेस सूट होता है जिससे मेरी ठंड को भी बचा सकता है वो, और मुझे ऑक्सीजन भी मिलती है। एक ख़ास किस्म के जूते होते हैं जिनके द्वारा मैं उस ज़मीन पर चल पाता हूँ, ठीक है। और वहाँ चलने के लिए हमें ट्रेनिंग दी जाती है, प्रशिक्षण मतलब ट्रेनिंग, हमें शिक्षा दी जाती है। छोटू सुन रहा था। पापा आगे बताने लगे, एक समय था जब अपने मंगल ग्रह पर सभी लोग जमीन के ऊपर ही रहते थे, बगैर किसी तरह के यंत्रों की मदद के, बगैर किसी खास किस्म की पोशाक के हमारे पुरखे जमीन के ऊपर रहा करते थे। लेकिन धीरे धीरे वातावरण में परिवर्तन आने लगा। कई तरह के जीव धरती पर रहा करते थे, एक के बाद एक सब मरने लगे। इस परिवर्तन की जड़ में था सूरज में हुआ परिवर्तन। सूरज से हमें रोशनी मिलती है, उष्णता मिलती है, इन्हीं तत्वों से जीवों का पोषण होता है। सूरज में परिवर्तन होते ही यहाँ का प्राकृतिक संतुलन बिगड़ गया। प्रकृति के बदले हुए रूप का सामना करने में यहाँ के पशु पक्षी, पेड़ पौधे, अन्य जीव अक्षम साबित हुए। केवल हमारे पूर्वजों ने इस स्थिति का सामना किया। बच्चों, जैसा कि हम जानते हैं कि पृथ्वी पहले एक आग का गोला थी और किसी प्रकार से उस सूरज से एक छोटा सा टुकड़ा टूटकर अलग हो गया, जो कि बहुत वर्षों में, लाखों वर्षों में जाकर के वह ठंडा हुआ धीरे धीरे और तब जाकर के पहले पृथ्वी पर कुछ भी जीव जंतु, कोई वनस्पति कुछ भी नहीं था और इस प्रकार से किस प्रकार से पृथ्वी बनी और पेड़ पौधे, पशु पक्षियों का जीना यहाँ पर सार्थक हुआ। अपने तकनीकी ज्ञान के आधार पर हमने ज़मीन के नीचे अपना घर बना लिया, क्योंकि हमारे अंदर टेक्निक्स थी। मनुष्य के अंदर विचार करने की योग्यता होती है, सोचने समझने की शक्ति होती है, तो उसने अपनी टेक्निक यूज़ करके ज़मीन के नीचे अपने घर बना लिए और ज़मीन के ऊपर लगे विभिन्न यंत्रों के सहारे हम सूर्य शक्ति, सूरज की रोशनी और गर्मी का इस्तेमाल करते आ रहे हैं। उन्हीं यंत्रों के सहारे हम यहाँ ज़मीन के नीचे जी रहे हैं। यंत्र सुचारू रूप से चलते रहें, इसके लिए बड़ी सतर्कता बरतनी पड़ती है। मुझ जैसे कुछ चुनिंदा लोग इन्हीं यंत्रों का ध्यान रखते हैं। अब वो बताते हैं कि बेटा देखो, जैसे जैसे हमने अपने घर बनाए उसके बाद अब हम इन चीज़ों का प्रयोग करते हैं, इनका सदुपयोग करते हैं। देखिए, हम सूर्य की शक्ति का भी यूज़ करते हैं, आजकल सोलर सिस्टम लग रहे हैं और जो हाँ कि सूरज की शक्ति को हम अपना कर, यानी उसको उसका प्रयोग करके आजकल उससे इलेक्ट्रिसिटी भी चला सकते हैं और बहुत सारे यंत्र सूरज की रोशनी से चलते हैं, सूरज की गर्मी का हम इस्तेमाल करते हैं और उसी उन्हीं यंत्रों के सहारे, जो यंत्र लगे हुए हैं उन्हीं यंत्रों के सहारे हम ज़मीन के नीचे जी पाते हैं। और यंत्र ठीक प्रकार से चलते रहें उसके लिए मैकेनिक की आवश्यकता होती है, तो उन्हीं चुनिंदा लोग, कुछ चुनिंदा लोग ही उन मशीनों का ध्यान रखते हैं, तो उन्हीं में से मैं भी एक हूँ।
बड़ा हो जाऊंगा तो मैं भी यही काम करूंगा, छोटू ने अपनी मंशा जाहिर की। बिल्कुल, मगर उसके लिए खूब पढ़ना होगा, माँ और पापा की बात सुननी होगी, माँ ने कहा। अब बच्चा पूछता है छोटू अपने पापा से, पापा जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं भी यही काम करूंगा? तो उन्होंने कहा कि हाँ बिल्कुल कर सकते हो, लेकिन उसके लिए तुम्हें क्या करना होगा? उसके लिए तुम्हें खूब पढ़ना होगा, पापा को की बात सुननी होगी, मम्मी की बात सुननी होगी, है ना। और क्या-क्या काम करने होंगे और किस प्रकार से तुम कर सकते हो ये काम, ये हम सीखेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करें। मेरी नई-नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।